बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम PMS 2022 के English Precis Composition and Translation का जो पेपर है उसमें ट्रांसलेशन का सवाल सॉल्व करेंगे। आइए देखते हैं कि वो पैराग्राफ कौन सा है जो पेपर में पूछा गया है और ये पैराग्राफ कहाँ से आया है। जो लोग नए हैं उनसे गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों को हेल्प मिल सके इंग्लिश को बेहतर करने में और हमारे चैनल को सपोर्ट करें। तो चलिए बढ़ते हैं उस पैराग्राफ की तरफ जो इस वीडियो में हम सॉल्व करने जा रहे हैं। ये है वो पैराग्राफ जो कि PMS 2022 के पेपर में इंग्लिश की उर्दू टू English translation के लिए आया था और ये पैराग्राफ दरअसल लिया गया है एक बहुत ही फेमस उर्दू नावल से। हो सकता है कि आपने वो पढ़ा भी हुआ हो, पीर कामिल, ये वहाँ से लिया गया है। अब इस पैराग्राफ को अगर हम देखें तो इसमें थोड़ा सा यहाँ पे जो पोएटिक टच है राइटिंग में, अगर दुनिया आपको अपनी तरफ नहीं खींचती, अगर अल्लाह के खौफ से आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, अगर दोज़ख का तसव्वुर आप में खौफ पैदा करता है, खौफ खुदा पैदा करता है, अगर आप अल्लाह की इबादत इस तरह करते हैं जिस तरह करनी चाहिए, अगर नेकी आपको अपनी तरफ राग़िब करती है और आपके पाँव बुराई के रास्ते पर जाने से रुक जाते हैं, तो फिर आप सालेह हैं। कुछ सालेह होते हैं, कुछ सालेह बनते हैं। सालेह होना खुशकिस्मती की बात है। सालेह बनना मुसलसल तज़किया और मुजाहिदे का अमल है। इसमें वक्त लगता है और तकलीफ़ें भी सहना पड़ती हैं। इससे पहले जितने भी ट्रांसलेशन के पैराग्राफ्स मैं आपको बता चुकी हूँ उसके अंदर मैं अक्सर ये कहती हूँ कि आप अगर एक बड़ा सेंटेंस है तो उसको छोटे में भी तोड़ के लिख सकते हैं और अगर छोटा है तो दो छोटे मिलाकर एक बड़ा भी लिख सकते हैं। लेकिन जब यहाँ पे इस तरह का ये जो सेंटेंस है, ख़ासतौर पे जो पहला आप सेंटेंस देखें, काफ़ी बड़ा भी है ये आ, और ये कॉमा से सेपरेटेड है। अगर दुनिया आपको अपनी तरफ नहीं खींचती, अगर अल्लाह के खौफ से आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, अगर दोज़ख का तसव्वुर आप में खौफ खुदा पैदा करता है, अगर आप अल्लाह की इबादत इस तरह करते हैं जिस तरह करनी चाहिए, तो इन माय ओपिनियन यहाँ पर अगर आप इस सेंटेंस को पूरे के पूरे को ही ट्रांसलेट करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। जैसे कभी अगर आपने कोई इंग्लिश नावल पढ़ा हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगी the Ministry of Utmost Happiness by Arundhati Roy. वो एक इंडियन ऑथर हैं जिन्होंने पाकिस्तान और इंडिया के कुछ डायनामिक्स के ऊपर एक नावल लिखा हुआ है और उसके अंदर उन्होंने उर्दू के कुछ अशार भी इंक्लूड किए हुए हैं। तो जहाँ जहाँ पर वो अशार हैं उर्दू में रोमन इंग्लिश में लिखने के बाद नीचे उनकी पोइटिक ट्रांसलेशन दी गई है। तो उससे अगर आप किसी भी शायरी की पोइटिक ट्रांसलेशन देखेंगे, उर्दू में शायरी और उसकी इंग्लिश में आप पोइटिक ट्रांसलेशन देखें, तो आपको राइम्स के बारे में आइडिया मिलेगा और किस तरह से आपने वर्ड्स को इधर उधर करके एक इफ़ेक्ट क्रिएट करना है।
तो यहाँ पे ये जो पहला पैराग्राफ, पहला सेंटेंस है, इसके बारे में अब हम देखते हैं कि हम इसको कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। एक इसका मेथड ये होगा, दो मेथड से हम करेंगे। अगर आप किसी और तरीके से करना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट्स में करके हमें बताइए। तो यहाँ पर ये शुरू हो रहा है, अगर दुनिया आपको अपनी तरफ नहीं खींचती। एक तरीका ये होगा कि हम इसी तरह से इसकी ट्रांसलेशन स्टार्ट कर दें, और दूसरा ये होगा कि जिसका लास्ट वाला पार्ट है ये हम शुरू में ले आएँ कि सालेह होने के लिए किन किन चीज़ों की आपको ज़रूरत है, और बाकी की फिर चीज़ें अगर उससे स्टार्ट हो जाएँ। तो हम देखते हैं अगर दुनिया आपको अपनी तरफ नहीं खींचती, हम इसकी देखते हैं ट्रांसलेशन क्या है। ये हम लास्ट वाला पार्ट पहले ले आए। You can be considered righteous if the world does not entice you towards it. ये पहली लाइन आ गई, अगर दुनिया आपको अपनी तरफ नहीं खींचती, if the world does not entice you toward it. उसके बाद कॉमा आ गया। उसके बाद है अगर अल्लाह का खौफ आपकी आंखों, अल्लाह के खौफ से आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, if your eyes well up with terror of Allah. इसी तरह से आप टीयर्स का वर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हमने वेल अप का वर्ड इस्तेमाल किया है। एक और भी एक्सप्रेशन है, वो हम अगले वाले इसके सेंटेंस में देखेंगे। If the thought of hell instills fear of God in you, अगर दोज़ख का तसव्वुर आप में खौफ खुदा पैदा करता है, आप अगर आप अल्लाह की इबादत इस तरह करते हैं जिस तरह करनी चाहिए, if you worship Allah as you should, अगर नेकी आपको अपनी तरफ रागिब करती है, if goodness pulls you to it, pulls के अलावा आप ड्रॉज भी कर सकते हैं, और आपके पाँव बुराई के रास्ते पर जाने से रुक जाते हैं, and if you prevent yourself from following the wrong path, ठीक है, you can be considered righteous किन कंडीशंस में, if the world does not entice you. तो एक ये तरीका हो गया इसको ट्रांसलेट करने का, ये जो पूरा सेंटेंस है। अब एक और तरीका देखते हैं। अब इस वाले मेथड के अंदर हम इसको इसी तरह से ट्रांसलेट करेंगे, अगर से, if the world does not allure you toward itself, if your eyes become watery out of fear of Allah. पहले हमने वेल अप का वर्ड इस्तेमाल किया था, यहाँ पे हमने वाटरी का वर्ड इस्तेमाल किया है। ये भी आंसुओं के लिए, अगर आंखों में आंसू आ जाए तो उसके लिए इस्तेमाल होता है। अगर दोज़ख का तसव्वुर आप में खौफ खुदा पैदा करता है, if the idea of hell inculcates fear of God in you, inculcates की जगह आप क्रिएट्स भी कर सकते हैं, जो वोकेबलरी आपको आती हो। अगर अल्लाह की इबादत, अगर आप अल्लाह की इबादत इस तरह करते हैं जिस तरह करनी चाहिए, if you worship Allah the way it is ought to be, अगर नेकी आपको अपनी तरफ रागिब करती है, if righteousness beckons you and you stop yourself from going to the wrong path या रॉन्ग रोड भी हो सकता है, then you can be termed as virtuous. Virtuous की जगह आप पायस भी कर सकते हैं, राइटियस भी कर सकते हैं, और आप ये भी कर सकते हैं कैन बी टर्म्ड की जगह देन यू आर वर्चुअस। तो अब आप ये देखिए कि हमने दोनों जो सेंटेंसेस दो तरीके से ट्रांसलेट किया है एक ही सेंटेंस को, तो हमने उसकी वोकेबलरी थोड़ी थोड़ी चेंज की है। और जैसे यहाँ पे ये वर्चुअस का वर्ड है तो हम इसी तरह से यहाँ पे ये जो इसके लिए हमने राइटियसनेस का वर्ड इस्तेमाल किया है। तो इस तरह से अगर एक पैराग्राफ के अंदर एक से ज़्यादा बार एक ही वर्ड इस्तेमाल हो रहा है तो हम कोशिश करेंगे कि हम उसके लिए मुख्तलिफ वोकेबलरी हर जगह पर इस्तेमाल करें। अगला सेंटेंस देखते हैं। होपफुली यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप बाकी जो पिछले सालों के CSS के पेपर्स हैं उनके ट्रांसलेशन पैराग्राफ देखना चाहते हैं तो उसकी भी वीडियोस मौजूद है हमारे चैनल पर, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो लिंक्स देख सकते हैं। कुछ सालेह होते हैं, कुछ सालेह बनते हैं। हम इसको यूँ भी कर सकते हैं कि कुछ सालेह होते हैं और कुछ सालेह बनते हैं। अब इस जुमले को आप समझने की कोशिश करें। यहाँ पे है कि कुछ सालेह होते हैं यानी कि कुछ पैदा ही ऐसे होते हैं, एंड कुछ सालेह बनते हैं, कुछ वो ट्रेड्स अक्वायर करते हैं, कुछ कोशिश करते हैं वो मर्तबा हासिल करने के लिए। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में हम इसको ट्रांसलेट करेंगे, दो तीन तरीके देखेंगे। अब देखें यहाँ पर आ, सालेह का वर्ड जो है ये दो बार इस्तेमाल हो रहा है, एक ही सेंटेंस है जिसके अंदर दो बार इस्तेमाल हो रहा है। तो हम देखते हैं कि हम अगर एक ही वर्ड को दो जगह पे इस्तेमाल करते हैं तो क्या अफेक्ट देता है सेंटेंस, और अगर हम उसको ऑल्टरनेट करते हैं किसी और वर्ड से तो कैसा लगता है सेंटेंस। कुछ सालेह होते हैं, कुछ सालेह बनते हैं। Some people are righteous and some acquire those traits. ठीक है, एक ही तरीका हो गया। अगर हम इसको सीधा सीधा ट्रांसलेट करें तो ये बन जाएगा some people are righteous and some become righteous. अब ये एक बिल्कुल सिंपल सी ट्रांसलेशन है जिसमें दो जगहों पर राइटियस का वर्ड रिपीट हो रहा है। Some people are righteous and some become righteous. लेकिन ज़्यादा बेहतर तब होगा जब हम एक ही सेंटेंस में दो बार राइटियस का वर्ड इस्तेमाल ना करें। देखते हैं कि कैसे। Some people are born virtuous while others learn to be righteous. ये कुछ सालेह होते हैं और कुछ सालेह बनते हैं। तो ये जो लास्ट वाला एक्सप्रेशन है, this is the most recommended one. तो इंग्लिश इज़ वेरी फ्लेक्सिबल और एक ही सेंटेंस को ट्रांसलेट करने के कई तरीके हो सकते हैं। आगे है सालेह बनना मुसलसल तज़किए और मुजाहिदे का अमल है।
तज़किया क्या होता है? अपने आप को पाक साफ़ करना। यहाँ पे हम देखते हैं कि इसकी क्या ट्रांसलेशन है। और मुजाहिदा क्या होता है? मुजाहिदा जिहाद से है। जिहाद में क्या होता है? जिहाद बिन नफ्स क्या होता है? कोशिश होती है अपने आप को पाक साफ़ करने की, अपने नफ्स के साथ जिहाद करने की। तो यहाँ पे हम इसका ये ट्रांसलेशन करेंगे कोशिश के मानों में। To be pious is a matter of great fortune. Becoming righteous is a process of endless sanctification and struggle. एक तो ये तरीका हो गया। अब देखिए यहाँ पे हमने सालेह की जगह पायस का वर्ड इस्तेमाल किया। Being virtuous is really fortunate. In order to become virtuous, one must continually struggle and sanctify themselves. उसके बाद it takes constant sanctification and effort to become virtuous. Sanctification की जगह आप प्यूरिफिकेशन का वर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला सेंटेंस है, इसमें वक्त लगता है और तकलीफ़ें भी सहना पड़ती हैं। तो हम इसको कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं? It takes time and you have to endure sufferings, या फिर it takes time and you must endure pain. तो ये थी इस पैराग्राफ की ट्रांसलेशन। अगर आप देखें तो ये पैराग्राफ प्रेजेंट इंडेफिनिट का है। ये बज़ाहिर देखने में, इस पढ़ने में मुश्किल लग रहा है, लेकिन जब आप इसको ट्रांसलेट करने लगेंगे तो ये आपको मुश्किल नहीं लगेगा। वोकेबलरी भी इसकी बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अगर आपको उर्दू में कोई लफ्ज़ मुश्किल लग रहा हो और आपको लग रहा हो कि हमें इसका इंग्लिश में मीनिंग नहीं आ रहा, तो उसका उर्दू में ही कोई आसान मतलब ढूंढ के सोच के तो फिर उसको आप ट्रांसलेट करने की कोशिश करें। जैसे यहाँ पे मैंने कहा तज़किया क्या होता है कि अपने आप की सफाई करना, तो आप उससे सोचिए प्योरीफिकेशन। और इसी तरह मुजाहिदे इसका लफ्ज़ जो है वो जिहाद से है, तो जिहाद की आप सोचिए क्या है, वो स्ट्रगल है, कोशिश है। तो इस तरह से और भी आप डिफरेंट वोकेबलरी यूज़ करके इसको ट्रांसलेट कर सकते हैं। Thank you for watching.